नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे परवल की मिठाई, जो कि बहुत ही बढ़िया, बाज़ार से भी बढ़िया घर पे बनती है और इसका टेस्ट तो बहुत ही लाजवाब है। और ये राखी के अवसर पे ज़्यादातर देखने को बाज़ार में मिलती है, तो घर पे भी आप आराम से बना सकते हैं। तो उसके लिए हमें चाहिए हाफ के जी परवल, जो कि बड़े साइज़ के और लंबे साइज़ होना चाहिए, बिल्कुल इस तरह से। और इसे हमें क्या करना है, इसे अच्छी तरह से पहले छील लेना है। इसका जो ऊपर का जो मोटा परत है उसे हमें छील के निकाल लेना है और इसके दोनों एंड को नहीं कट करना है। बाद में बताऊंगी कि क्यों नहीं करना है। इसका छिलका हमें उतार लेना है अच्छी तरह से, कोई भी हरा वाला पार्ट है ना ऊपर नहीं होना चाहिए। और बीच में इसे क्या करना है, चाकू से कट लगा देना है, ताकि बाद में इसके अंदर वाला जो पार्ट है उसे हमें निकालने में आसानी हो। तो इसी तरह से हम ये दूसरा भी परवल को कट करेंगे और इसे ऐसे पहले तो इसे छील लेंगे। और इसे बीच से कट कर लेंगे। और इसी तरह से पूरे परवल को हमें छील करके बीच में कट लगा देना है और इसके एंड को नहीं कट करना है। देखिए इसका ये जो है कटा हुआ पोर्शन इतना होना चाहिए। इसके छिलके को हम हटा देंगे और इसे हमें क्या करना है, उबालना है, यानी एक बॉयल इसको। तो गर्म पानी में हम आधा छोटा चम्मच खाने वाला जो सोडा होता है उसे डालेंगे। इससे क्या होगा, हमारा परवल का जो ओरिजिनल कलर है ना वो बरकरार होगा। और इसमें जो एक परवल में एक स्मेल होता है ना वो भी इसमें चला जाएगा, क्योंकि मिठाई बनानी है तो इसके लिए कुछ प्रोसेस करना होता है। तो ये पहला प्रोसेस है कि इसे कम से कम 50 से 60 परसेंट तक इसे हमें उबाल लेना है। तो देखिए ये हमारा जो परवल है ये थोड़ा सॉफ्ट हो गया है, तो देख लेते हैं। देखिए ये हमारा परवल तैयार है। तो इसे हमें क्या करना है, बर्फ़ वाले पानी में डाल करके इसे निकाल लेना है, जिससे ज़्यादा ये हमारा कुक नहीं हो हमारा परवल।
इसके बाद दूसरा प्रोसेस है कि इसके जो कट लगा हुआ है, इसके अंदर का जो बीज है, जो भी पार्ट्स है, उसे हमें निकाल लेना है। पहले अगर बीज निकाला जाता तो ये हमारा बढ़िया से तैयार नहीं होता, ये टूट सकता था, इसलिए हमने बीज निकालने वाला काम सेकेंड स्टेप में किया। इसके अंदर हमें एक जगह बनानी है जिसमें कि हमारा मिठाई का जो अंदर का मावा मसाला जो है हमारा जो तैयार होगा, जो इसमें भरा जाएगा। तो इसके बीच वाले पोर्शन को हमें चम्मच के पीछे वाले भाग से या चाकू से या अपने हाथों से ही आप निकाल सकते हैं। चाकू लगाने से क्या होगा, ये कट सकता है, ये टूट सकता है, तो इसलिए बहुत हल्के हाथों से इसके बीज को हमें निकाल लेना है। तो जैसे भी आपको हो सके उस तरह से इसके बीज को हमें निकाल देना है। तो सभी परवल को हम इस तरह से कर लेंगे। अब बनाना है हमें इसके लिए चाशनी। तो डेढ़ कप हम पानी डालेंगे और डेढ़ कप ही इसमें चीनी डालेंगे, क्योंकि हमें चाशनी बनानी है गाढ़ी, जिससे कि हमारा परवल जो है वो मीठा बने। तो इसमें अब एक उबाल आ गया है, इसे मिक्स करते हुए इसे हमें पकाना है। तो इसके बाद इसमें हमें चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरह से धीमी आंच में उबाल लेना है, जिससे हमारा जो चाशनी है ना गाढ़ा हो जाए। कोई तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, जैसे आप गुलाब जामुन का चाशनी बनाते हैं वैसा गाढ़ा होना चाहिए। इसके बाद इसके परवल को हम एक एक पीस करके सब डाल देंगे। अभी तक तो हमारा परवल फीका है, पर इसी चाशनी में हमारा जो परवल है वो मीठा हो जाएगा। और इसे हमें तेज़ आंच में तीन से चार मिनट पका लेना है, जिससे कि जितना इसमें मीठा सोक करना होगा वो सोक कर लेगा और हमारा परवल थोड़ा सा पक भी जाएगा। इसमें हम अब एक नींबू का रस भी डाल देंगे, जिससे हमारे चीनी में किसी प्रकार का क्रिस्टल नहीं बनेगा। और देखिए हमारा परवल जो है बिल्कुल ओरिजिनल कलर है। बहुत लोग इसमें फूड कलर डालेंगे या डालते हैं, बाज़ार में डाला जाता है, पर मैं बिना फूड कलर का इसे बनाने की कोशिश कर रही हूँ।
तो ये हमारा दो से तीन मिनट हो चुका है। आपको गैस को कर देंगे हम बंद। और इसके चाशनी को हमें छान के निकालना है। तो अब हम क्या करेंगे, एक स्टेनर ले लेंगे और उसी स्टेनर पे एक एक परवल को हमें निकाल करके इसे हम रख देना है, जिससे कि जो भी एक्स्ट्रा इसमें चाशनी हो वो निकल जाए। तो ये सब जो प्रोसेस करना है तो थोड़ा सावधानी बरतना होगा, जिससे हमारा परवल टूटे नहीं। तो इसे हम आधा घंटा के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि इसका जो भी एक्स्ट्रा चाशनी है वो निकल जाए। इसके बाद हम इसे ठंडा कर लेंगे। तो हमारा जो ये परवल है ठंडा हो गया। अब इस चाशनी को किसी दूसरे यूज़ में आप ले सकते हैं। अभी हमने यहाँ पे 250 ग्राम मावा लिया है। इस मावे में हम डालेंगे ये नारियल का बुरादा, तो दो बड़ा चम्मच ले लेंगे। साथ में पिसी हुई चीनी है, इसे भी हम दो ही चम्मच लेंगे, क्योंकि मावा में हल्का सा मीठापन होना चाहिए। और ये काजू है, काजू के कटिंग्स है कुछ, और बादाम के कटिंग्स है। आपको जो भी पसंद है वो ड्राई फ्रूट्स को कट करके इसमें आप मिक्स कर सकते हैं। और ये चार से पाँच छोटी इलायची है, हरी इलायची, जिसका ये पाउडर है। सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से दबा दबा के मिक्स कर लेंगे। और ये मावा घर में इंस्टेंट कैसे बनता है इसकी भी रेसिपी हमने डाली है, तो इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप देख लेंगे। और ये इस तरह से हमारा देखिए यहाँ पर ये तैयार हो गया मावा। अब इसे दबा दबा के एक लंबे शेप में हम इसे रख लेंगे ताकि हमारा जो परवल है उसमें भरने में हमें आसानी हो। तो इस तरह से पहले तैयार करके इसे हम रख लेंगे। और ये बहुत ही टेस्टी है और ये इसी से हमारा मिठाई जो है ना बहुत ही बढ़िया लाजवाब बनेगा। तो अब लेंगे हम एक परवल का, ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो इसमें हम एक मावा का जो है फीलिंग वो इसमें हमें डाल देना है और दोनों कोने में अच्छी तरह से हम प्रेस करके फिक्स कर लेंगे। तो देखिए अगर दोनों इंड अगर कट गया होता तो ये हमारा परवल का मिठाई सही नहीं बनता। तो खाने के वक्त में ये दोनों इंड को कट करना है और खा लेना है।
तो ये आसानी हो गया भरने में भी। इसे दोनों साइड से हम अच्छी तरह से दबा दबा करके और इस तरह से सभी परवल को हम इसी तरह से भर लेंगे और ये मिठाई को तैयार कर लेंगे। तो ये मिठाई बनाना बहुत ही आसान है। अभी रक्षाबंधन का भी पर्व आ रहा है, त्यौहार आ रहा है, तो इसमें भी आप बना सकते हैं, ट्राई ज़रूर कर सकते हैं। तो इस तरह से सभी परवल को हम इसी तरह से भर के तैयार कर लेंगे। और ये देखने में भी बहुत सूना सूना सा लग रहा है, तो इसको भी ज़रा सजा देते हैं। तो चांदी के वर्क से हम इसे सजा लेंगे, जिससे कि बिल्कुल बाजार की तरह लगेगा। और इसके ऊपर हम बादाम के कतरन से सजा देंगे। और इस तरह से हमारा जो है परवल की मिठाई घर पर आसानी से बन जाती है और बिना कलर डाले हुए इसका एक अपना नेचुरल कलर है। और इस तरह से ये बन करके हमारा तैयार हो गया है मिठाई, परवल की मिठाई। और इसको बनाने की विधि और रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे अगर नए हों तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।